COAL INDIA पर प्रस्तुति में आपका बहुत बहुत स्वागत है। भारत के कोयला Production में COAL INDIA का हिस्सेदारी करीब 80% है, वो वर्चुअल मोनोपोली है। उसके साइज को देखते हुए भारत सरकार ने अपने Atma Nirbhar भारत initiative में COAL INDIA का टारगेट 23-24 के लिए रखा है 1 बिलियन टन्स, माने 1000 मिलियन टन्स। उसके साथ भारत सरकार ने कोल आयात को कम करने के लिए प्राइवेटाइजेशन का initiative भी चालू किया है। करीब 50 blocks of commercial mining by private sector revenue sharing basis पे दिया है। COAL INDIA ने साथ में अपना ई ऑक्शन प्लेटफॉर्म चालू किया है, जिसमें एक ऑक्शन प्लेटफॉर्म में ट्रांसपेरेंटली कॉम्पिटिटिव प्राइसिंग पे नॉन पावर कंज्यूमर्स जो कोल आयात कर रहे हैं उनको भारत का ही कोल दिया जा रहा है। उसकी वजह से बहुत बेनिफिशियल हो रहा है भारत के कोल सेक्टर को। साथ में COAL INDIA अपना टारगेट 1 बिलियन की अचीवमेंट के लिए पिछले एक साल में लगाया है करीब 13,000 करोड़ का कैपिटल एक्सपेंडिचर अपने खुद के पैसे से, अपना टेक्नोलॉजी अपग्रेड कर रहा है। साथ में जो उसका पावर कंजम्पशन है माइंस पे, उसको कम करने के लिए उसने करीब 14 सोलर प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्टमेंट 6000 करोड़ लगाने का प्लान किया है बाहरी कंपनियों की हिस्सेदारी के साथ। लेकिन आज उसका प्रॉब्लम है अपना Production Offtake से ज्यादा है, इन्वेंट्रीज बढ़ रहे हैं, पावर कंपनीज कोल उठा नहीं रहे हैं। इसकी वजह से वर्किंग कैपिटल में बहुत बाधाएँ आ रही हैं, मेनली स्वेलिंग इन्वेंट्रीज और माउंटिंग रिसीवेबल्स, जिसका असर पड़ता है वर्किंग कैपिटल कॉस्ट के ऊपर। लेकिन भारत सरकार को ये विश्वास है कि COAL INDIA अपने बलबूते पर और एक्सपीरियंस पर a tight rope walk successfully complete करेगा और इन सभी एक्टिविटीज को कोऑर्डिनेट करके Atma Nirbhar भारत initiative को सफल बनाएगा। Production और Offtake के बीच में जो गैप आ रहा है वो प्रॉब्लम ज्यादा हो गया दिसंबर 19 के बाद, पर्टिकुलरली मार्च 20, उसके बाद हर एक क्वार्टर में ये गैप बढ़ता जा रहा है और मैक्सिमम गैप आया जून 2020 में 39 मिलियन टन्स, अभी वो घटके हो गया मार्च 21 को 22 मिलियन टन्स। लेकिन इधर इश्यू है, आज Production है 600 मिलियन टन्स, लेकिन भारत सरकार ने दिया है टारगेट 2023-24 के लिए 1 बिलियन टन्स। जब भी 1 बिलियन टन्स का Production हो जाएगा तो ये गैप का मैनेजमेंट कैसे किया जाए, उसके लिए चैलेंज है COAL INDIA के सामने आज से तैयारी करने का। और रही बात रेवेन्यू और Profitability की, COAL INDIA के अच्छे दिन खत्म हो गए जून 19 तक।
जून 19 के बाद चालू हुआ गिरावट रेवेन्यू में और Profitability में, और रेवेन्यू दिसंबर 20 में जो है 91,000 करोड़, जून 18 में भी यही फिगर था, तो ग्रोथ की बात ही नहीं। और जो आई पीबीटी की बात पहुँच चुकी थी टीटीएम पीबीटी जून 2019 में 28,000 करोड़, उससे अभी घटकर हो गया है 19,000 crores after losing about 9,000 crores in profitability on a TTM basis. ये गिरावट और प्रॉफिट का घटना मार्केट के नजर में एक बहुत बड़ा रिस्क है। उसकी वजह से COAL INDIA के प्राइस के ऊपर बहुत बड़ा असर हुआ है और प्राइसेस लगातार गिर रहे हैं। कंपनी के Profitability के गिरावट का असली पहचान है ये चार्ट। जैसे हम देखते हैं तो 2017-18 में जो प्रॉफिट था 10,749, ऊपर गया 27,000, उसके बाद एक क्वार्टर और फिर चालू हुआ लॉस का सिलसिला। रिसेंटली जून कोविड में 4,200 करोड़ की गिरावट, सितंबर में 216 और दिसंबर में ऑलमोस्ट 600 करोड़ की गिरावट। तो अभी का प्रॉफिट टीटीएम बेसिस पे पहुँच चुका है 19,000, जो था एक साल पहले 24,000 और उससे पहले था 27,000। ए गिरने का सिलसिला चालू हुआ कोविड से तीन क्वार्टर्स पहले, तो गिरावट का सिलसिला चालू है। मार्केट का लॉजिक सिंपल है, perform and go up like Nifty 70% return, don't perform and get drop like a hot potato, negative 7% return for Coal India. Poor profitability का नतीजा है शेयर प्राइस 140 से गिरकर हो गया 130 पिछले 12 महीनों। 2014 में जो 384 रुपीस था, वहाँ से लेकर हर साल ये गिरावट का सिलसिला अप टू 2021 130 रुपीस। इसको एक्सप्लेन करना बहुत मुश्किल है। Daily Chart में एक खुशी की बात यह है कि कैंडल के जो कंसोलिडेशन बोलिंजर बैंड के अंदर हो रहे हैं वो पॉजिटिविटी के संकेत हैं। Stochastic RSI ओवरसोल्ड जोन से ऊपर की तरफ बढ़ता हुआ ये बुलिश है। एमएसीडी ऊपर की ओर इशारा कर रहा है। ओबीवी इंडिफरेंट होते हुए भी नेगेटिव नहीं है। तो इन सभी को मिला के हम आशा कर सकते हैं कि ऊपर की तरफ प्राइस बढ़ने की संभावना पहले से ज्यादा है। असेंडिंग चैनल के अंदर प्राइस और Stochastic RSI ओवरसोल्ड जोन से ऊपर जाते हुए प्राइस को भी ऊपर ले गया अक्टूबर में। वैसे ही हुआ फरवरी में और इसकी रिपीटिशन दिखता है अभी अप्रैल में जब भी Stochastic RSI ऊपर की ओर बढ़ रहा है ओवरसोल्ड जोन से, और प्राइस ऊपर जाने की संभावना अभी पहले से ज्यादा एविडेंट है। करंट प्राइस जो 130 है ये 38.2% Retracement है। 38.2% Retracement का बहुत अच्छा रेप्यूटेशन है। पिछली तीन बार इसने एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का रोल प्ले किया है, तो हम आशा कर सकते हैं इस बार भी एट 38.2% Support लेवल लेकर प्राइस ऊपर की तरफ बढ़ने की आशा हम कर सकते। Atma Nirbhar भारत initiative में COAL INDIA का बहुत बड़ा योगदान रहा है। उसने भी कमिट किया है कैपिटल एक्सपेंडिचर और solar power projects for reducing cost and increasing import substitution, लेकिन उसका Production और Offtake में फर्क रहने की वजह से वर्किंग कैपिटल के ऊपर दबाव पड़ा है। Financial performance of COAL INDIA पिछले पाँच क्वार्टर से बुरा रहा है, लेकिन चार्ट्स टेक्निकली रीडिंग देते हैं कि ट्रेंड बुलिश होने की संभावना ज्यादा है। COAL INDIA एक क्वालिटी स्टॉक है, value for money, lot of growth potential, लेकिन आज का जरूरत है consistent financial performance for at least next two three quarters investors में कॉन्फिडेंस लाने के लिए। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया हो। ऐसे ही resourceful videos of STOCK LEARNING आप ये Info Card पे पा सकते हैं। आपके लाइक, शेयर और कमेंट का इंतजार है। जो भी नए विजिटर हैं चैनल के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकॉन प्रेस कर सकते हैं ऐसे ही पीरियोडिक वीडियोस रेगुलरली आपको इंटीमेशन लाने के लिए। आपके इंटरेस्ट के लिए, टाइम के लिए और सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. ये वीडियो का पर्पस सिर्फ इंफॉर्मेशन, एजुकेशन और अवेयरनेस है। सॉलिसिटेशन और रिकमेंडेशन टू बाय, सेल और होल्ड सिक्योरिटीज से इसका कोई मतलब नहीं है। आप अपने जरूरत के मुताबिक कॉम्पिटेंट प्रोफेशनल एडवाइस जरूर ले लें।